Hello everyone, welcome in our science class again. Science की क्लास में आज हमारा टॉपिक है our universe the solar system. हमारा यूनिवर्स यानी कि हमारा ब्रह्मांड। आप सभी को पता है हम, हमारा ब्रह्मांड जो है वो कितना बड़ा है, हमारा यूनिवर्स कितना बड़ा है। तो आज हम अपनी साइंस की क्लास में हमारे यूनिवर्स के बारे में ही जानने वाले हैं, जो कि क्या है, Solar system. आप सभी को पता है ना Solar सिस्टम क्या होता है। Solar सिस्टम सोलर फैमिली होती है जिसमें कि हमारे सारे Planets, Stars और एस्टेरॉयड, मीटेरॉयड, सारी हेवनली बॉडीज़ इंक्लूड होती हैं। तो चलिए वन बाय वन हम इनके बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे किसके बारे में, Stars के बारे में। Stars, आप लोग आसमान में कई सारे Stars देखते होंगे ट्विंकलिंग करते हुए, यानी कि टिमटिमाते हुए। हमें ऐसा लगता है वो Stars हमारे कितने क्लोज है, लेकिन असल में वो Stars हमसे बहुत ज़्यादा दूरी पर होते हैं। अब सवाल उठता है what are Stars, आखिर Stars होते क्या हैं और किससे बने होते हैं और ये हमें टिमटिमाते हुए नज़र आते हैं रात के समय क्यों? तो Stars are ball of hot gases. Star क्या होते हैं असल में? Star जो होते हैं वो हॉट गैसेस का एक बॉल होता है, यानी कि जो अलग-अलग तरह जो गैसेस होती हैं उन गैसेस से बना हुआ एक बॉल होता है जो हॉट भी होता है, जिससे कि हीट और लाइट निकल रही होती है। वही हीट और वही लाइट जो होती है लार्ज अमाउंट पे प्रोड्यूस होती रहती है, जिसकी वजह से रात में हमें Stars टिमटिमाते हुए नज़र आते हैं। They are much larger than planets and much further from earth. वो ये जो Stars होते हैं ये प्लैनेट से कहीं ज़्यादा बड़े होते हैं, साइज़ में बहुत बड़े होते हैं, लेकिन बहुत दूरी पर होते हैं, इसीलिए हमें ये अर्थ से इतने छोटे नज़र आते हैं। The sun is the closest star to earth. पर क्या आप जानते हैं कि सन भी एक स्टार ही है? जैसे बाकी सारे हमारे Stars हैं जो हमें स्काई में नज़र आते हैं, वैसे ही सन भी एक स्टार ही है। लेकिन सन कैसा स्टार है? अर्थ के सबसे क्लोजेस्ट, यानी कि अर्थ के सबसे पास वाला स्टार है। That is why जो सन है वो बाकी Stars के मुकाबले हमें ज़्यादा बड़ा नज़र आता है। स-, अब देखिए सन के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। जैसे भाई अभी मैंने बताया सन जो है वो नियरेस्ट स्टार है अर्थ का। उसके अलावा it is about 150 million kilometres away from the earth. अब सन जो है वो अर्थ से कितनी दूरी पे है? सन जो है वो अर्थ से लगभग 150 मिलियन किलोमीटर्स दूरी पर है। फिर भी वो हमें इतना बड़ा नज़र आता है कि उसकी हीट इतनी ज़्यादा, उसकी हीट भी होती है कि हमें गर्मी भी लगने लग जाती है और इतना लाइट भी होता है कि पूरी जो हमारा एरिया है वो उस पर अच्छी खासी लाइट भी हमें मिल जाती है। अब क्योंकि सन जो है वो इतना नियरेस्ट स्टार है अर्थ का, इसी वजह से जब दोपहर के समय पे सन आ, सन होता है तो सन की रोशनी की वजह से जो बाकी स्टार्स होते हैं स्काई में हमें नज़र नहीं आते। हालांकि वो स्टार्स दोपहर के टाइम पे भी रहते हैं, लेकिन वो बहुत दूर है अर्थ से, इसीलिए जो उनकी चमक है वो हमें उस समय नज़र नहीं आती है जब तक सन रहता है। अब हम जानेंगे प्लैनेट्स के बारे में कि प्लैनेट्स क्या होते हैं। प्लैनेट जो है स्टार से बिल्कुल अलग होते हैं। आप पिक्चर में भी देख सकते हैं प्लैनेट कुछ ऐसे दिखते हैं और स्टार कुछ इस तरह के दिखते हैं। तो प्लैनेट जो है वो स्टार से बिल्कुल अलग होते हैं। अब प्लैनेट्स क्या होते हैं? सबसे पहले तो प्लैनेट ट्विंकल नहीं करते, टिमटिमाते नहीं है। स्टार्स टिमटिमाते हैं लेकिन प्लैनेट्स जो है वो नहीं टिमटिमाते। They do not have their own light. Planet के पास अपनी खुद की लाइट, अपनी खुद की रोशनी नहीं होती है। जैसे अभी मैंने बताया कि स्टार्स के पास तो अपनी खुद की रोशनी होती है, लेकिन प्लैनेट्स के पास अपनी खुद की रोशनी नहीं होती है। They get light from sun and star. Planet जो है वो सन से और स्टार से लाइट लेते हैं। आप सभी को पता है कि दोपहर में जब सूरज की रोशनी मिलती है तभी अर्थ पे रोशनी होती है, है ना, और रात में चांद की रोशनी होती है। तो इसीलिए कहते हैं चांद की और तारों की रोशनी होती है। तो इसीलिए कहते हैं कि प्लैनेट्स कैसे अलग है, प्लैनेट के पास खुद की लाइट नहीं है, वो सन की और जो स्टार्स और मून होते हैं उनकी ही लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल लिखा है, Earth get light from sun. Earth को कहाँ से मिलती है लाइट? सन से मिलती है। तो आपको पता चल गया अब स्टार्स और प्लैनेट्स एक दूसरे से कितने अलग हैं। अब जैसे ही मैंने बताया स्टार जो है वो हमारे सोलर सिस्टम का एक पार्ट है, ऐसे ही प्लैनेट भी हमारे सोलर सिस्टम का एक पार्ट है। प्लैनेट जो होते हैं वो सन के अराउंड, बीच में सेंटर में हमारा सन होता है, उसके अराउंड हमारे टोटल एट प्लैनेट्स हैं जो कि सन के अराउंड क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं, यानी कि चक्कर लगाते हैं एक अपने फिक्स्ड पाथ पे, या पाथ मीन्स रास्ता, एक अपने फिक्स्ड रास्ते पे चक्कर लगाते हैं, जिस उस रास्ते को कहा जाता है ऑर्बिट। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ना प्लैनेट्स, हर प्लैनेट का अपना एक रास्ता जा रहा है, वो प्लैनेट उसी रास्ते से जाता है, वो रास्ता कहलाता है orbit. Solar system, solar system में कई चीज़ें शामिल है, जिसमें से एक चीज़ अभी हमने पढ़ी, वो क्या थे, प्लैनेट्स। अब हम क्या जानेंगे, हम अब जानेंगे हमारे जो प्लैनेट्स हैं। टोटल प्लैनेट्स कितने हैं हमारे सोलर सिस्टम में? एट प्लैनेट्स हैं। कौन कौन से हैं वो? मरकरी, फर्स्ट नंबर पे मरकरी आता है जो कि सन के सबसे क्लोज है। उसके बाद वीनस, देन थर्ड नंबर पे अर्थ, देन मार्स, फिर जुपिटर, फिर सैटर्न, यूरेनस एंड लास्ट हमारा प्लैनेट है एट नंबर पे नेपट्यून। अब हम one by one in planets के बारे में जानेंगे।
सबसे पहले आता है मरकरी। मरकरी सबसे पहले तो स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा प्लैनेट है। Same size as the moon. इतना छोटा है कि इसका साइज़ मून के जितना है, जितना बड़ा मून है आप उतना ही बड़ा इसका साइज़ है, ज़्यादा बड़ा नहीं है ये। Day is very hot and nights are too cold. Mercury जो प्लैनेट है इस पे डेज़ बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं क्योंकि ये सन सन के सबसे क्लोजेस्ट प्लैनेट है और जो रातें होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा ठंडी होती हैं। नेक्स्ट हमारा आता है वीनस प्लैनेट जो सेकेंड नंबर पे है। Venus hottest almost the same size as the earth. ये भी बहुत ही गर्म प्लैनेट होता है और इसका जो साइज़ है इस प्लैनेट का वीनस का, ये अर्थ के लगभग बराबर ही होता है। क्लोजेस्ट टू द अर्थ और अर्थ के सबसे पास का प्लैनेट है ये। It is called morning star और evening star as it is seen at dawn और डस्क। इसे मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि हम टेलीस्कोप की मदद से इसे डाउन या डस्क के टाइम देख सकते हैं। डाउन मतलब होता है जब सनराइज़ होने वाला होता है, डस्क मतलब होता है जब सनसेट होने वाला होता है। उस समय पर टेलीस्कोप की हेल्प से वीनस जो है वो नज़र आ सकता आता है, इसलिए कहा जाता है इसे इवनिंग और morning star. Rotates east to west unlike other planets. जो बाकी प्लैनेट्स है वो जो रोटेशन करते हैं वो वेस्ट टू ईस्ट करते हैं, लेकिन जो वीनस है ये कैसे रोटेट करता है? ईस्ट टू वेस्ट की तरफ रोटेट करता है। नेक्स्ट थर्ड नंबर पे जो प्लैनेट है वो है हमारा earth, also called the blue planet. इसे ब्लू प्लैनेट भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि as two third of the surface is covered with water. क्यों? क्योंकि लगभग दो तिहाई हिस्सा जो है अर्थ का वो पानी से घिरा हुआ है, इसीलिए इसे ब्लू प्लैनेट भी कहा जाता है। Only planet known to have life, इकलौता ऐसा प्लैनेट है जिस पे लाइफ पॉसिबल है। Has mild climate, water is present in all the three states. यहाँ पे क्लाइमेट भी ऐसा होता है कि जीवन जिया जा सकता है और साथ ही साथ जो पानी है वो तीनों फॉर्म में अवेलेबल है, लिक्विड में भी, सॉलिड में भी और गैस में भी। नेक्स्ट हमारा फोर्थ नंबर पे प्लैनेट आता है Mars. Earth like planet in the solar system, half the size of the earth. ये प्लैनेट कहा जाता है कि थोड़ा बहुत अर्थ की तरह ही है। हाँ, साइज़ में ये अर्थ का आधा है, लेकिन थोड़ा बहुत ये अर्थ के जैसा ही कहा जाता है कि ये प्लैनेट है। Has four season and ice at poles. कहा जाता है कि मार्स पे चार सीज़न होते हैं और पोल्स पे इसके आइस होती है। Also called the red planet, इसे रेड प्लैनेट भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे आयरन की मात्रा बहुत पाई जाती है। Only planet beside earth where life may exist. Earth के अलावा यही इकलौता ऐसा प्लैनेट है जहाँ पे कहा जाता है कि लाइफ हो सकती है।
नेक्स्ट है जुपिटर। सभी को पता है फिफ्थ नंबर पे आता है ये प्लैनेट, लार्जेस्ट गैसियस प्लैनेट। ये लार्जेस्ट सबसे बड़ा प्लैनेट है सोलर सिस्टम का और गैसियस प्लैनेट है। अभी हमने जो स्टार्टिंग के चार प्लैनेट्स के बारे में जाना, Mercury, Venus, Earth, Mars, Earth और मार्स, इन्हें हम कहते हैं इनर प्लैनेट्स। क्यों? क्योंकि ये रॉक से और मेटल्स से बने होते हैं। जबकि जो हमारे बाकी के बाकी चार प्लैनेट्स आएँगे, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपट्यून, इन्हें हम कहते हैं आउटर प्लैनेट्स, क्योंकि ये चार प्लैनेट्स जो हैं ये गैस से बने हुए हैं, ये रॉक से या फिर मेटल से या किसी और चीज़ से नहीं बने हैं। ठीक है, तो जुपिटर इसीलिए कहा जाता है सबसे बड़ा प्लैनेट तो है पर गैसियस प्लैनेट है, यानी गैस से बना हुआ प्लैनेट है। More than twice as massive as all other planets put together. ये इतना बड़ा है कि सभी प्लैनेट्स को आपस में भी जोड़ दिया जाए तो उनसे भी बड़ा हो जाएगा ये प्लैनेट, इतना बड़ा प्लैनेट है ये। फास्टेस्ट स्पिनिंग प्लैनेट, ये प्लैनेट सबसे फास्ट स्पिन करता है, यानी सबसे फास्ट घूमता है, अपनी जो रोटेशन होती है सबसे स्पीड में करता है। नेक्स्ट है Saturn. Saturn is the second largest gaseous planet. Saturn जो है ये जुपिटर के बाद सेकेंड लार्जेस्ट प्लैनेट है और ये भी गैसियस प्लैनेट है। Has many rings made up of ice, rocks and dust. इसके आसपास बहुत सारे रिंग्स होते हैं जो आइस से, रॉक्स से और डस्ट से बने होते हैं। नेक्स्ट इज यूरेनस. यूरेनस हमारे सेवन्थ नंबर का प्लैनेट है। Covered with a layer of blue green gas called methane. ये जो है ब्लू और ग्रीन कलर के गैस से कवर होता है। तो कौन सी गैस होती है वो? मीथेन गैस। इसीलिए ये हमें ब्लू नज़र आता है क्योंकि मीथेन गैस थोड़ी थोड़ी ब्लू होती है। ह्यूज आइसी प्लैनेट, ये ह्यूज होता है, बहुत बड़ा है ये भी, और आइसी प्लैनेट है। क्यों? क्योंकि ये सन से बहुत ज़्यादा दूर हो जाता है, क्योंकि आप पिक्चर में देखेंगे जब सोलर सिस्टम में तो ये बहुत दूर हो जाता है सन से, तो यहाँ पे सन की हीट नहीं पहुँच पाती, इसीलिए ये बहुत ही ठंडा प्लैनेट होता है। और लास्ट हमारा आता है नेपट्यून। ये जायंट आइसी प्लैनेट है विद स्ट्रॉन्ग विंड्स। ये बहुत ही बड़ा प्लैनेट है, आइसी है, ऑब्वियस सी बात है क्योंकि सन से दूर है, और यहाँ पे ठंडी हवाएं, ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पे स्ट्रॉन्ग विंड्स चलती रहती हैं। This is also in blue colour, ये भी ब्लू कलर का ही होता है ये planet, due to the presence of methane gas, क्योंकि यहाँ ये भी मीथेन गैस से ही बना है, इसमें भी मीथेन गैस प्रेजेंट होती है। तो आज की क्लास में स्टूडेंट्स हमने जाना किसके बारे में, हमारे सोलर सिस्टम के कुछ हिस्सों के बारे में, जैसे हमने स्टार्स के बारे में, सन के बारे में और प्लैनेट्स के बारे में जाना। तो नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे के बारे में जानेंगे और हमारे सोलर सिस्टम में क्या-क्या चीज़ें हैं उसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में जानेंगे। ओके, तब तक के लिए good bye and take care everyone.